इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. EFderm 200 Capsule Antifungal नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है. यह कवक के विकास को रोक कर काम करता है और इसका उपयोग मूह, गले, योनी और शरीर के अन्य हिस्सों में नाखूनों और पैर के नाखूनों सहेद संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है. यह कवक कोशिका जिल्ली को नश्ट करके कवक को मारता है. अफडर्म 200 कैपसूल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लिया जाना चाहिए. इसे पूरा निगल लिया जाना चाहिए और भोजन के साथ लिया जा सकता है. सबसे अधिक लाप प्राप्ट करने के लिए इस दवा को समान अंतराल पर ले और जब तक आपका नुस्खा समाप्त न हो जाए. तब तक इसका उप्योग जारी रखें, भले ही आपके लक्षन कुछ दिनों के बाद गायब हो जाएं. यदि आप उप्चार को बहुत जल्दी रोक देते हैं, तो संक्रमन वापस आ सकता है और यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं, तो आप संक्रमन के अपने जोखिम को बढ़ा सकते हैं, जो आगे के उप्चार के लिए प्रतिरोधी हैं. अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या संक्रमन ठीक नहीं होता है यदि ये खराब हो जाता है. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, सामाने सर्दी, खांसी, धुंधली द्रिष्टी और मासे घर्म की समस्या शामिल हैं. आप अपने डॉक्टर से इन गले में सूजन है, तो अपात कालीन चिकित्सा सहायता प्राप्त करें. यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं, तो इसे तब तक न लें जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए न कहा हो. इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक से ब यदि आपका उपचार एक महीने से अधिक का है, तो आपका डॉक्टर आपके रक्त का परीक्षन करके आपके लिवकी जांच कर सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.